तो ये कहानी शुरू होती है एक शेमन को दिखा दे हुई वो काला जादू इन्हीं ब्लाक मैजिक कर रहा था उसके एद के इनसानी जिसम और गाएं के बार्ट्स पड़े हुए थे जिनको मिलाकर वो जादू कर रहा था इसे टाइम उसके पास एर्मा आती है अपनी बेहन को नहीं जाधि वो हर हाल में अपने प्यार को पाना चाहती है जाहे वो गाला जादू ही जिनी उसे किसी और एंटिटी ने पोसेस कर लिया उसका चीरा खुफ ना कुछ गता और वो यहां इर्मा को धंगी देता है कि अगर तुमने ऐसा किया तो तुम्हारी जान चैनी जाएगी यह सुनकर इर्मा और उसकी बहन दोनों वहां से वापिस आ जाते हैं और इस से जाना मिलेड़की से शादी हो गई थी और अब उसकी बाहरा साल की बेटी सूफिया पी थी जो देख नहीं सकती थी यहीं वह ब्लाइंड थी यह सभी लोग यहां सूफिया की बर्दे पार्टी सेलिपरेट कर निकलिया थे इसी टाइम पर हमें गालन की मुदर को भी दखा से ऐसे आपनी मोम के कहने पर मिसा से शादी दुख लें लेकिन अचे में काफी करीब था लेकिन ऐसे इस थी वह सब्सक्राइब थी बहुत ही nit और अरौन से को कुछिश करती है लेकिन गालन उसकी कॉल्स को कॉंटिनिसली एग्णोर कर रहा था इर्मा के बहन जो कि इर्मा और गालन के बाहर में सब कुछ जानती थी वो इर्मा से कहती है अब गालन तुम्हारा कभी नहीं हो सकता तुम उसका पीछा क्यों नहीं छोड़ देती तुम अच्छी तरह जानती हो उसकी एक फैमली है और तुम उसकी फैमली खराप कर रही हो वोलन की बातों से इर्मा को बहुत साथा खुसा आजाता है और वो डांट कर वोलन को ही अपने कमरे से बाहर निकाल देती है इस टाइम उसे वैसे भी वोलन से जादा गालन पे खुसा रहा था क्योंकि एक वक्त ऐसा भी था जब गालन ने उसके साथ जीने मरने की किस्प में खाएं थी पर अब जैसे वो सब भूल चुका था उसे में इर्मा अब गालन की कान करने वाली जगा पे पहुंच जाती है वो इस टाइम खुसने में थी और गालन से अपने बच्चे को एकसेप्ट करने को कह रही थी लेकिन यहां भी गालन उसकी बात नहीं सुनता और उसके साथ बहुत रूड बेप करता है उसे में इर्मा उसे धमकाने के लिए पास बढ़ा हुआ चाकू उठा लेती है इसे पहले के इर्मा उसके उपर हमला कर दीती गालन उसे धक्का देता है और वो नीचे गिर जाती है इस एकसरेंट की बचा से उसका में स्केरेज हो चुगा था गालन उसे खुद हास्पिटल लेकर जाता है और जब इर्मा को होश आया तो इर्मा ने इस सारी चीज़ों का सिम्मदार गालन को टेराया यहां गालन अराम से उसे समझाता है देखो इर्मा मैं शाहती शुदा हूँ हम अब साथ नहीं रह सकते लेकिन इर्मा तो जैसे उसकी कोई बात सुने को तियार ही नहीं थी वो बारपार यही बोल रही थी देखो बारण तुपने मुझे वादा किया था कि तुम मुझे कभी छोड़ कर नहीं जाओगी लेकिन यहां गालन एक तम से खुद से मिहाँ जाता है और उसे अपने से दूर करते हुए उसके ओपर कुछ पैसे फेंकर यहां से चला जाता है वो अब ऐसे किया था कि इर्मा पर जानती थी अब वो वापस कभी नहीं आएगा उसके अपना सब कुछ खो दिया था वो यहां सोर सोर से चलाती है और फिर गालन को बरबाद करने की ठान देती है सीन के ठोकर हमें तुपारा गालन को दिखाया जाता है जो काम के बाद अपने घर वापस लोट रहा था तब इस रास्ते में मस्जिद से इमाम निकल कर उसे कहते है अब तुम्हारी फैमली में से कोई भी मस्जिद नहीं आता तो मैं मस्जिद आकर इबादत करनी चाहिए इबादत हमारे उपर आने वाली बुराईयों को पहले से पहले ही रोग देती है उसके बाद इमाम गालन को उसके बेटी सोफिया के लिए एल गिफ्ट पी देती है जिसके बाद गालन घर चला जाता है वह बहुत साथ ठका हुआ था इसलिए स्थो गया और तब सोते हुए सोफिया उसके पास आई सोफिया ने उसे जुकाया और यहां हमें दिखाया गया कि सोफिया ने अपनी आँखे पाहे निकाली हुए थी जिसे वो गालन को देते हुए कहती है डाड इस मरतबा अगर आप मुझे कोई गिफ्ट देंगे तो मुझे आँखे गिफ्ट करना उसके खतरिनाक सचीरा देकर एक दम से गालन की आँख खुल गई और हमें मालूम हुआ कि ही सिर्फ गालन का एक डिराउना खाब था वो डर कर रुट कर अपनी बीटी सोफिया के पास चला जाता है और यहां सोफिया को देखते देखते उसे अपना पास्ट यादाता है जिब सोफिया पैदा होने वाली थी तब वो अपनी वाइफ नीसा का बिलकुल खयाल नहीं रखता था उसे डॉक्टर के पास नहीं लेके जाता था और प्रॉपर जेक अपना होने की वज़ा से ही आज सोफिया की आँखी नहीं थी अखले दिन इर्मा उस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद दुबारा गालन को कंटक्ट करने की कुशिश करती है पहले पहले तो कालन उसे इग्नोर करता है और फिर फोन उठाकर उसे बहुत जादा करभी कैसे लिए सुना देता है गाइन के बिहेवर से एर्मा को बहुत जाता गुस्ता आजाता है और अब वो कालन को बर्बाद करने के बजाए गालन को पाने का फैसला कर लेती है और अब उसे इंग गालन को पाने के लिए बहुत ही बुरा फैसला किया था वो दुबारा गई थी शेमन के पास यही अब वो गालन के उपर काला जादू करवाने वाली थी शेमन से मिलकर इर्मा उसे कहती है मुझे अब शेमन किसी भी हाल में चाहिए और इस तरहां कि उसके जिंदगी में मेरे इलावा कोई औरत न हो हलाकि इससे पहले इर्मा को नीसा से या सोफिया से गालन की बेटी से कोई प्रॉब्लम नहीं थी यहां तक कि वो तो सोफिया यनि गालन की बेटी से बहुत प्यार करती थी लेकिन अब गालन की ही बेवियर ने उसे यहां तक पहुँचा दिया था वो शेमन से कहती है इस काम के लिए चाहे आप मेरे से कोई भी कीमत लेने लेकिन अब मुझे गालन सिंगल चाहिए शेमन अवे पे उसे गहता है देखो नड़की तुम बात नहीं मान रही ये काम बहुत जादा खदरनाक है लेकिन इर्मा को परवा नहीं थी इर्मा यहां पर अपनी और अपनी बहन की सारी गोल्ड की चुल्ड़ी उसने दे देती है जिससे देखते हुए शेमन की मौ भी शेमन को ये काम करने को कहते थी पर ये शेमन इर्मा की मदद करने को राजी हो जाता है और भे इर्मा को बताता है कि इस दुनिया में बहुत किसम के जिन होते हैं और उसमें से एक किसम है अनफगाशार जिन्सकीजोगे काφीर है मुस요मानों से बहुत जड़ा नफ्रत करते हैं और इनी जिन्स का इस्तमाल करते हुए वो उनके उपर गाला जादू करेंगे गाला जादू के लिए उसे अब कुछ चीज़ चाहिए थी यह गाला जादू होने वाला था नीसा पर इनी गालन की वाइफ पर ताके वो और उसके सारे रिष्टे मर जाए शेमिन उसे नीसा की एक फोटो बाल और खोल लाने का काम देता है जिसके ज़िए नीसा की ओपर पुसेशन होगा यनि नीसा की ओपर गाला जादू का असर होगा साथ ही शेमिन को गाले जादू के लिए एक ताजा मरे हुए इनसान के पाउं की हड़ी बिचाए होगी जिसके उपर वो गाहीं की आँटों को लब बेट कर अपना जादू करेगा शेमिन की कहने पर इर्मा गालन के एक घर जाती है उसके वाहिफ से मिलती है और बहाने से उसके वाश्रूम में जाकर उसकी गंगे से बाल और उसके वाश्रूम से सैनिट्री पैट जुरा देती है अप्ता काम होने के बाद वो यहां से निकल देए वाली थी कि उसे दुबारा यहां पर गालन देखिया गालन उससे देखते ही कहता है तुम यहां क्या करे हो कितनी मरत्मा मना किया है मेने तुमें मेरी फैमिली से दूर रहो उसकी बाते सुनकर इर्मा को अपने लिए और भी जादा बुरा रगता है और वो अब एक मसबूत इरादे के साथ ये सारी चीज़े जाकर शेमन को देा दी है शेमन भी एक इनसान की टांग ले आए थी और रात में ये रिच्वल ये जादू शूरू कर दिया जाता है शेमन इर्मा से कहते हैं अच्छा हुआ कि तो फोल ले आई उनसे तो ज्यादा अच्छा सर होगा वो यहां एक ब्लेड से सेंट्रिपैट को कारते हुए उनको पाउं की हड़ी के अउपर किराते हैं जिन उसकी बात सुनकर यहां से चले जाते हैं और शेमन इर्मा को बताता है कि अकली पाच राते नीसा के लिए इंतहाई मुश्किल राते होंगी जिसमें उसके सारे ब्लड रिलेशन्स मारे जाएंगे ऐसे इर्मा की सारी खौहशात पूरी हो जाएंगी पहली रात में हमें दिखा जाता है कि नीसा जब नमाज पढ़े ही थी एकदम से उसके सामने गाहें के कटे हुए पार्ट सा गए जिससे देखकर वो डर गई जिसके बात नीसा को ऐसे महसूस हुआ जैसे उसके ओपर किसी ने बाल्टी भर के खौन किरा दिया हो वो डर कर इतनी बुरी तरह चिलाई कि गालंग यहां आगया और जब गालंग की नज़र उसके ओपर पड़ी तो नीसा की कपड़े बिल्कुल साफ थे वहाँ कोई खोन नहीं था वो नीसा से कहता है चलो तुम अराम कर लो मेरा ख्याल है तुम ठग गई हो अग्वी रात हम देखते हैं कि जहादो का सर नीसा के ओपर दुबारा हो रहा था ऐसे में वो अपने और अपने बेटी की डॉल के बाल काट की खा जाती है जिसकी बसा से उसे उल्टी शूरू हो जाती है जब वह होश में आई तो तब वह बहुत साथा परिशान हो चुकी थी कि वह क्या उट पटांके रटकते कर रही है वो इन चीज़ों के बारे में गालन को बताना चाहती थी लेकिन गालन उसकी बातों पे देहान नहीं देता सेंगे ठोकर हमें इर्मा को दिखा आचाता है जिसकी बहन ये नी वूलन उससे अपनी जुल्री के परे में पूछ रही है उसे कहती है मैं जानती हूँ तुम उस शेमन के जुल्री देकर आई होना तुम कुछ गलत कर रही होना उसकी बातों से तंगा कर इर्मा उसे ठांट और अगया जान गई हमें मालूम हुआ है कि सिर्मा की बेहन देमने जीमा इनमाने जीमना झीए जानी ऊच्चर फ्रोट से क्यों नौहास इजिल्छ में को चईक उन पर तो אפसी कीड आ रहे था उसके साथ पिछगे इतने जिक ढ़ल्ट में उसकी गलत हो रहा था दो इन सब eth करना जाती थी इसलिए इन कीड़ों को पी उठाकर एक जार में टाल देती है ताकि इन कीड़ों को किसी को दिखा सके इसके बाद इर्मा गालन की मौम की कमरे में जाती है यहां वो आई तो उनका ख्याल रख निक लिए थी लेकिन अचानक ही पता नहीं उसे क्या हो जाता है जासे जासा ही जाता कि पता नहीं है रहा है उसे पहले कुछ और गलत होता है जासे बगेरवक्ति से मदद लेने का फैशला करती है दो दो जश्या कर वे पध्लिग् ckydda बं इस देखर हेरान हो गई कि वहाँ अब वो कीड़ी नहीं थे दूसरी तरह गालन की मॉम जो के चल पे नहीं सकती थी हमें दिखा जाता है कि वो बिल्कुल सही चलते हुए किचन में आती हैं और गरम खाने से भरा हुआ परतन उठा कर अपने ऊपर डाल देती हैं नीशा जो अभी और सब यहां पर आए हुए थी फिंडल पर नीशा एकड़ से अपने ऊपर से कंट्रोल खोड़ देती हैं उसे कोई एंटिटी पॉस्सेस करती है और इस पोजेशन में वो गालन की मॉम की डेट बोड़ी को वहां से उठा कर दूर पहंग देती हैं सबी लोग यह देखकर सिबाए इरमा की जो जानती थी यहां क्या हो रहा है और वो तो यह सब देखकर हुश थी दिखाए चाता है कि यहां पर इमाम भी आए थी किसी एवल जिनको नीशा के बास पिलाया था और इपनी मॉम के फिंडल के पाद गालन भी जब सौने के लिए चाता है तो उसे भी अब अच्छी वो गरीब सौब आ रही हैं बहुत डराउनी डराउनी उससे प्रखाब में देखा था कि वो मर चुका है और उसकी इर्द के बहुत सी औरते घूम रही थी देखकर वो डर गया और फूरण सारी बातें इमाम को बताने के बाद जवाब देते हैं मैं पहले ही नीसा को देखकर जान किया था कि वो किसी शितानी जिन के कब्से में उसका नाम है अनजार और अनजार एक ऐसा जिन है जो बहुत ज़्यादा दाकत्वर है वो मुस्लमानों से नफरत करता है इसलिए को निसा के लिए holy water देते हैं और कहते हैं कि हमें निसा पर एक्सॉर्सिजम करना होगा यह जादू का तोड़ करना होगा इसके लिए तुम निसा को मस्धित के पीछे वाले आल में ले आना अब गालन जैसे ही कर आया तो उसने देखा कि निसा चिला रही थी असल में उसे गा गालन को बहुत जादा बुरा लग रहा था कि अब गालन के पास उसकी बेटी और उसकी वाइफ के इलावा कोई नहीं था वो प्यार से यहान इसा को सुला कर रेडियो पे कुरान पाक चला कर चला जाता है लेकिन उसके जाते ही रेडियो बंद हो गया और लिसा को जिनों बुरी तरह पुजस कर लिया अब तो इसकी आँखे भी अजीब हो चुके थी उसके होड़ दांत कानी और वो खुद एक जिन की तरह दिखने लगी थी सीन के ठोकर हमें इर्मा की मौम को दिखा जाता है जो गालन की मौम की बेहन थी गालन की मौम की मौत के बाद उनको भी बहुत ही डिराओने-डिराओने स्वाब आ रहे थी आज वो पी किचन में किसी चीज को देखकर ड़ चाती हैं और जोर-जोर से शीखे मारती हैं उसके बाद वो पाकलों की तरह अपनी किचन के इर्टन दोर डालती हैं और दोर बेहन पछे हैं और प्रफतनों का का न्च बेहन को सब सच बता देती है कि हां उसे शेमन से मदद दी थी उसे शेमन से जादू करने को बोला था लेकिन शेमन ने कहा था कि इस जादू के बाद सारी मौत नीसा के घर पे होंगी नीसा की ब्लड रिलेशन्स मरेंगी लेकिन यहां तो उल्टा ही होता जा रहा है यहां पर मेरे यकीन करो मैं सब ठीक करतूँगी सीन के ठोकर दूसरी तरफ हम गालन को देखते हैं जिसे आज नीसा को इमाम के पास लेकर जाना था इमाम ने उन्हें कहा था कि तुम फिकर मत करना अला हमारी मदद करेगा और हम उस जिन को हराने में कामियाब हो जाएंगे गालन भी जब आप में सर हिलाते हुए रिसा को अपने घर लेने चला जाता है चार रास्ते में उसे इर्मा मिलती है असल में इर्मा उसे सब सच बताने आई थी यह सब कुछ जो हो रहा है वो उसके करवाई काले जातु के वज़ा से हो रहा है सचाही सुनते ही गालन का उससे से बुरा हाल हो जाता है अब आज काले जातु की पांच वी रात ब्याच चुकी थी और यह सब के उपर बहुत भारी पर ने वाली थी यहां दिखाया जाता है कि इर्मा सब कुछ रोकने के लिए श्यमत से मिलने के लिए जा रही है लेकिन अचानक से उसकी बहन बुलन पोसेस होकर उसे के उपर हमला कर देती है उसे डरते हुए इर्मा वहां से भाग कर बाहर निकल जाती है जिसकी वज़ा से उसके पालों के साथ-साथ उसकी सर की खाल भी उतर गई और बहुत ही बुरे तरीके से उसकी मोथ हुई इस सब देखकर इर्मा तो जैसे पागल ही हो गई थी वो अब जल से जल शेमन के पास जाकर ये सारी चीज़े रुकवाना चाहती थी ताके एटलिस्ट उसकी जाहन बच्चाए जबकि दूसरी तरफ हम दिखते हैं कि इमाम साथ नीसा का एक्सॉर्सिसम भी शुरू कर चुके थे जैसे जैसे वो मुसलिम्स की होली बुक यनि कुरान पाग बढ़ते रहते हैं इर्मा की हालत बिगरती रहती है उसको जिन जिनों ने पोजेस किया हुआ था वो यहाँ कंट्रोल से बाहिर हो जाते हैं और इस जगा मुझूद सबी इनसानों के उपर हमला करके उन्हें मार डालते हैं इधर इर्मा जो शेमन की ठिकाने पे पहुंच चुकी थी शेमन उसे वहां कहीं नहीं मिलता एकदम से नेगिटिव अनेर्चीज उसे ही अपने कंट्रोल में ले रहती हैं उसका जिस समग कर जाता है हड्या मुर जाती हैं गमर तूट जाती है और ऐसे ही एक एक करके उसकी सारी बॉड़ी तूट कर उसकी भी यहां पुरे तरीके से मौत हो जाती है यहां मस्जिद में निसा जीनों के सर्गे बहुत से लोगों को मारने के बाद अब गालन को भी पकड़ चुकी थी इससे बहले कि वो गालन को भी मारती थी यहां इमाम उसे बेहुश कर देते हैं लेकिन उसे बेहुश करने के बाद भी यह लोग दिखती है कि यहां सारे बुरे काम वैसी ही चल रहे थे और तब इमाम की नजर जाती है सोफिया पर यही नीसा की बेटी पर और सबसे बड़ा सच ये रिवीन होता है कि जो जादू इर्मा नीसा के उपर करवा कराई थी वो जादू तो नीसा के उपर हुआ ही नहीं था बलके सोफिया के उपर हो गया था और जिनों ने सोफिया को ही पॉसेस किया हुआ था और इसकी वज़ा ये थी कि इर्मा ने बात लेकिन Soffia एक नहीं सुनती और बेरहमी सी अपने डाड़ को मार डालती है। यहाँ माम जब Nisa को छोड़कर Soffia के ओपर एक्सौर्सिज्म करते हैं तो यह एक्सौर्सिज्म काम करे जाता है और जिन Soffia को छोड़कर चले जाते हैं। ये हकिकत, अगर इन लोगों को पहले पता चल जाती, कि जादू सेल में सौफिया के ओपर हुआ था, तो ये लोग काफी लोगों की जान बचाने में ही कामियाब हो जाती, पर अफसोस, अब काफी लोग मर चुके थे, कहानी की आखरी सिंग में हमें दिखाया चाता है कि अब नीसा जिन्दा है लेकिन बहुती बुरी हालत में वो हस्पिटल में एड़ बिट है और दभी उसके पास सोफी आई है सोफी की हालत अभी भी खराब थी उसका खुफनाक चिहरा कि बता रहा था कि अभी भी जिन्हों ने उसे पॉस्सेस किया हुआ है और अब वो अपनी सबसे करीबी और आफ्री ब्लड रेलिटिव यानि अपनी मौंग कुमारे की जिसके साथ यह कहानी यहीं सत्म हो जाती है